नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। जब नाश मनुष्य पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। अर्थात जब मनुष्य की बुद्धि पर ताले पड़ जाते हैं तो वो अपने दिमाग से सोचना बंद कर देता है, जिसके कारण उसका सब कुछ नष्ट होना तय हो जाता है। और कुछ ऐसा ही हाल कांग्रेस के बुझे हुए चश्मो चिराग rahul gandhi की हो गई है। rahul gandhi देश के एक ऐसे प्राणी हैं जो एक अच्छे नेता के अलावा कुछ भी बन सकते हैं। राजनीति उनके बस की नहीं है। तभी तो वो कभी लोकतंत्र के मंदिर में आंख मारते हैं, कभी वो जाकर गले लगते हैं प्रधानमंत्री के, उपराष्ट्रपति के अपमान पर वीडियो बनाते हैं और बयान तो ऐसे देते हैं कि जिसकी जितना निंदा की जाए कम होगी। और ऐसे में अब rahul gandhi के ऊपर कोई टिप्पणी करे तो कांग्रेस पार्टी को मिर्ची लग जाती है। और इन दिनों कांग्रेस पार्टी बड़ा दर्द में है क्योंकि rahul gandhi को छिछोरा कहा गया है। दरअसल manoj tiwari ने rahul gandhi के लिए छिछोरे शब्द का इस्तेमाल किया है। तो क्या कुछ है पूरा मामला बताएंगे आपको। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
rahul gandhi के लिए manoj tiwari ने छिछोरे जैसे शब्द का इस्तेमाल किया है, क्या ये सही है? और अगर सही है तो कांग्रेस पार्टी को मिर्ची क्यों लग रही है?
देखिए, rahul gandhi के लिए जिस तरीके से आपने कितने सारे अलंकरणों का उपयोग किया है, उसके सामने तो manoj tiwari ने जो chichora कहा वो बहुत कम है। एक एक करके आपने खुद ही बताया कि rahul gandhi की हरकतें कैसी कैसी रही है।
जी।
संसद भवन से लेकर अभी के कुछ दिन पहले मिमिक्री के विवाद में rahul gandhi का वीडियो बनाना, ये सारे एक्टिविटी, क्या कभी कोई कह सकता है कि rahul gandhi एक गंभीर व्यक्ति भी है?
हम्म।
जहां तक विवेक की बात है कि rahul gandhi के पास कुछ बुद्धि विवेक है, इस पर तो शक लगता है।
जी।
rahul gandhi के अंदर ये जो मांस का लोथड़ा वाला दिमाग है, उसके भीतर कुछ नहीं है। उनको जो दिया जाता है बाहर से वही वो उगल देते हैं।
हम्म।
रोबोट तरीके से है। एक रोबोटिक प्राइम मिनिस्टर हुए मनमोहन सिंह, जिनको जो कहा जाता था सोनिया गांधी के तरफ से, उसके इर्द गिर्द ही वो बात कर सकते थे, और बात भी बहुत कोशिश के बाद, बहुत कोशिश की गई तो वो कुछ शब्द बोलते थे।
हम्म।
और ऐसा नहीं है कि ये इसलिए करते थे क्योंकि वो हर शब्द गंभीरता से सोच समझ कर बोले, क्योंकि उनके अंदर जो डिप्लोमेटिक रवैया पहले से रहा था राजनेता बनने से पहले, उसके कारण उनके बोलने की प्रवृत्ति पहले से ही दब गई।
जी।
वो कभी लीडर रहे नहीं तो जवाब देना उनको आता नहीं था। वो सिर्फ और सिर्फ कठपुतली की तरह सोनिया गांधी के इशारे पर चलते फिरते फैसले लेते और बोलते थे। दूसरी तरफ rahul gandhi की बात है, rahul gandhi को जिस तरीके से manoj tiwari से पूछा गया, जब किसी से पूछा जाता है, कोई बात पर प्रतिक्रिया जाहिर करने के लिए कही जाती है, तो उनके अंदर उस व्यक्ति की छवि पहले आता है।
जी।
अब rahul gandhi के बारे में manoj tiwari से पूछा गया कि जिस तरीके से वीडियो बना रहे थे rahul gandhi, वो क्या राजनीति के लिए सही है? क्योंकि मिमिक्री विवाद जो है, जिस तरीके से कल्याण बनर्जी ने उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की मिमिक्री की और ये लोग डिफेंड कर रहे हैं, rahul gandhi भी डिफेंड ही कर रहे थे, सपोर्ट कर रहे थे,
जी। जी, rahul gandhi उसको बेरोजगारी महंगाई से जोड़ रहे हैं।
बिल्कुल, और rahul gandhi सपोर्ट कर रहे हैं। इन दोनों के अंतर को समझिए। rahul gandhi भी वो कर सकते थे, उनके अंदर क्षमता नहीं है। कल्याण बनर्जी को नाटक करने की क्षमता है, तो उसने मिमिक्री की। लेकिन मिमिक्री का मतलब क्या होता है, सबसे पहले ये समझना चाहिए कि आप किसी के नकल उतार रहे हो, हालांकि हास्यास्पद तरीके से उतार रहे हो, तो क्या वो मिमिक्री उसके किसी दोष को बाहर करने के लिए है, यानी उसका अपमान करने के लिए है? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की मिमिक्री की गई। मिमिक्री पर कहीं प्रतिबंध नहीं है, लेकिन यह मिमिक्री कहा जाता है कि उस व्यक्ति के हाव भाव या फिर बातचीत की नकल उतारी जाए और उसको हास्य तरीके से लोगों के सामने पेश किया जाए, जिसको मिमिक्री कहते हैं।
जी।
लेकिन एक बात समझिए कि अगर कोई व्यक्ति अंधा है और आप उसके अंधेपन के कारण उसके नकल उतार रहे हैं, तो वो उसका अपमान माना जाता है। अगर कोई गूंगा है और आप ये बताने की कोशिश कर रहे हैं हास्य तरीके से ही कि वो गूंगा है, ये अभिशाप है उसके लिए, इसलिए वो बोल नहीं पाता और बौखलाहट में रहता है, तो ये अपमान है।
जी।
जगदीप धनखड़ की मिमिक्री शब्दों के लिए नहीं थी कि चेयर पर बैठकर वो कैसे करते हैं। ये मिमिक्री उनके बॉडी स्ट्रक्चर को लेकर थी कि उनका बॉडी स्ट्रक्चर कैसा है, उनकी रीढ़ की हड्डी में जो प्रॉब्लम है उसके कारण वो कंधे को फ्री नहीं छोड़ सकते, उनके बॉडी में कुछ परेशानियां हैं, लेकिन उस परेशानियों के बावजूद जो व्यक्ति इस पद तक पहुंचा, कितना संघर्ष किया राजनीति में, सांसद, लोकसभा में, राज्यसभा में गवर्नर रहते हुए उसके बाद उपराष्ट्रपति के पद तक पहुंचे हैं।
जी। बिल्कुल।
आप उनकी क्षमताओं को उस अक्षमता के तौर पर पेश करोगे, मजाक बनाओगे कि वो कंधा उचका के बात करते हैं, वो कंधे को सीधा नहीं रख सकते हैं, ये जोकर की तरह आप किसी का अपमान करेंगे तो कम से कम लोग तो सवाल उठाएंगे।
बिल्कुल।
ये संवैधानिक मजबूरियां हैं, भारतीय कानून ऐसे लिजलिजे टाइप के हैं जिसे कांग्रेसियों ने बनाया था, इसलिए कि बाद में कभी भी हम जब विपक्ष में रहेंगे तो इसका इस्तेमाल कर पाएंगे, सत्ता पक्ष में रहते हुए हमारा तो कोई कुछ बिगाड़ ही नहीं सकता। तो इसलिए इस कानून का जो दुरुपयोग किया जाता है उसी का ये उदाहरण है कि rahul gandhi जो उस समय वीडियो बना रहे थे, rahul gandhi से ज्यादा समझदार तो कांग्रेस के दूसरे नेता है, कार्ति चिदम्बरम जैसे नेता। हालांकि वो भ्रष्टाचारी है, कार्ति चिदम्बरम, पी चिदम्बरम के ऊपर भ्रष्टाचार के कई मामले पड़े हैं, लेकिन फिर भी वो वहां से चल दिया बाहर। वो बर्दाश्त नहीं हो पाएगा किसी को जो सेंसिटिव इंसान रहेगा कि एक व्यक्ति जिसने संघर्ष किया उसका अपमान किया जा रहा है उसके बॉडी के स्ट्रक्चर को लेकर, और हम सामने से बैठकर मजा ले रहे हैं और वो वीडियो बना रहे हैं।
जी,
rahul gandhi की यही सेंसिटिविटी है और इसलिए ये कानून का मसला ना बने, ये सिब्बल जैसे लोग मैदान में उतर गए, rahul gandhi को सपोर्ट करने लगे। rahul gandhi ने क्या गलती ऐसी कर दी जिसके कारण उन्हें टारगेट किया जा रहा है? यह कपिल सिब्बल का बयान है जो कि सुप्रीम कोर्ट का इतना बड़ा वकील अपने आप को कहता है। ये वकील नहीं है बल्कि एक सिटर है, चाहे राजनीति में हो या फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर, कोर्ट के अंदर, दोनों जगह अगर कपिल सिब्बल जैसे लोगों को देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ एक दलाल की तरह ये अपने आप का इस्तेमाल किया है। अगर राजनीति में देखें, राजनीति में कभी भी कपिल सिब्बल खुद से 10-20 लोगों की भीड़ भी नहीं जुटा पाएगा, न कोई चुनाव लड़के जीत पाएगा, लेकिन फिर भी सेटिंग ऐसी कि राज्यसभा में रहेंगे, मंत्री बन जाएंगे कांग्रेस के समय में। कांग्रेस जब राज्यसभा की सीट न दे तो यहां वहां से ढूंढकर समाजवादी पार्टी को ले आएंगे कि हमें राज्यसभा में जाना है। ये दलाल की तरह लोग जो हैं काम करने वाले, चाहे कोर्ट में हो या राजनीति में हो, ये सपोर्ट कर रहे हैं rahul gandhi को। और इस मुद्दे पर चर्चा के दौरान जब manoj tiwari से सवाल पूछा गया तो manoj tiwari ने इतना ही कहा कि इन लोगों को गंभीरता से नहीं लिया जाना चाहिए, छिछोरे किस्म के लोग हैं।
बिल्कुल। हम्म।
अब छिछोरे किस्म के लोग rahul gandhi नहीं है, इस बात के लिए कांग्रेस का कोई व्यक्ति 15 मिनट के लिए किसी दूसरे पार्टी की तो छोड़ दीजिए, एक स्वतंत्र व्यक्ति जो कि कांग्रेसी गुलामी मानसिकता के साथ नहीं आएगा, जिसके पास एक गंभीरता हो और उसके पास एक लॉजिक हो, उसके साथ बैठकर ये चर्चा कर ले कि क्या rahul gandhi सही में chichora नहीं है, rahul gandhi को chichora कहने पर कांग्रेस पागल हो गई है। alka lamba नचनिया गवनिया कह रहे हैं manoj tiwari को। दूसरे कांग्रेस के नेता ये 20 सेकंड के इस वीडियो को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि ये 20 सेकंड का कन्वर्सेशन है, उसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि इनके अंदर जो गांधी नेहरू खानदान की गुलामी की मानसिकता पनपती है, इससे ये अपनी स्वतंत्र सोच को बेच चुके हैं।
जी।
इनके अंदर कोई स्वतंत्रता नहीं है, सोच नहीं है। और यही वजह है कि कांग्रेस के जितने नेता हैं आजकल इस कंपटीशन में रहते हैं, प्रतिस्पर्धा में, कि कब rahul gandhi पर कुछ बात हो और हमें ये मौका मिले कि हम आपके सबसे करीबी हैं, क्योंकि इनकी औकात इतनी ही है। rahul gandhi, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा जिसके सर पे हाथ रखेगा वही कहीं दिखेगा। जैसे सुप्रिया, सुप्रिया श्रीनेत की देखिए, मीडिया में थी, कोई नहीं जानता था, इनके पिताजी सांसद रहे थे, कांग्रेस के नेता रहे थे। अब मीडिया से जब ये कांग्रेस में एंट्री की, चुनाव लड़ने को दिया गया, जमानत भी नहीं बचा पाई, लेकिन कांग्रेस में कद कितना बढ़ा कि ये हर जगह मीडिया में कांग्रेस के प्रवक्ता के तौर पर भेजी जाती हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि ये rahul gandhi के चहेती हैं।
बिल्कुल।
alka lamba दिल्ली में इन्होंने सारे घाट का पानी पी लिया, लेकिन अभी भी ये rahul gandhi के आसपास दिखाई पड़ती है, rahul gandhi का हाथ है, इसलिए इनको दिखाना जरूरी है कि आपके ऊपर कोई भी बात को हम छोड़ेंगे नहीं, लपक लेंगे और उस पर हम घटिया से घटिया प्रतिक्रिया देंगे। कांग्रेस की प्रवृत्ति है और इसलिए rahul gandhi को chichora कहा जाना गलत नहीं माना जा सकता है। इनको परेशानी किस बात से है? क्योंकि लोगों ने इसको ज्यादा पसंद किया है। अगर किसी ने chichora कहा और 10-20 लोग उस पर प्रतिक्रिया नहीं दे तो इन लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन manoj tiwari ने chichora शब्द इस्तेमाल किया rahul gandhi के लिए और सोशल मीडिया पर जैसे ही आया लोगों ने पसंद करना शुरू किया कि ये सटीक शब्द है rahul gandhi के लिए। इसलिए कांग्रेस को लगा कि ऐसे ही पहले से कई तमगे rahul gandhi को मिले हुए हैं, एक और तमगा जुड़ गया, इससे तो परेशानियां बढ़ेगी, तो पहले ही ये तमगा जोड़े और भारतीय जनता पार्टी के अलग-अलग नेता अलग-अलग जगहों पर इस शब्द का उपयोग करें।
एक और तमगा जुड़ गया।
इससे पहले हल्ला करो, हंगामा करो, ताकि ये शब्द फिर rahul gandhi के साथ चिपक न जाए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो rahul gandhi अपनी अजीबो गरीब हरकतों और भाषण के कारण सदा ही हास्यास्पद चर्चाओं का विषय बने रहते हैं। कभी-कभी वो कुछ ऐसी हरकतें भी कर देते हैं जिससे उनकी छवि निचले स्तर के एक नए पायदान पर चली जाती है और यही वजह है कि कभी कोई उनको मंदबुद्धि कह देता है, कोई पागल कहता है, तो कोई वंशहीन कह देता है। और अब जब manoj tiwari से एक पत्रकार ने सवाल किया कि rahul gandhi कहते हैं कि जो सरकार हर साल दो करोड़ रोजगार की बात करती है वो अब बेरोजगारी की बात नहीं सुनना चाहती, इसके जवाब में manoj tiwari ने उखड़ते हुए कहा कि उनको गिनती नहीं आती, उनको सिर्फ उपराष्ट्रपति का मखौल उड़ाने का वीडियो बनाना आता है, chichora व्यक्ति है। और इसी बयान पर कांग्रेस पार्टी ने नाराजगी जाहिर की है। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहे capital TV. नमस्कार।